हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप अच्छे होंगे। तो गाइस आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आप अपने फोन के अंदर किस प्रकार से Fingerprint सेटअप कर सकते हैं। तो गाइस मैं बात कर रहा हूं Samsung Galaxy M02s के अंदर क्या हम अपना किस प्रकार से Fingerprint सेटअप कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो आपके लिए काफी इंटरेस्टिंग रहने वाला है। बस सिंपल सिंपल से स्टेप्स हैं जो कि हमको फॉलो करने हैं। ओके गाइस, तो चलिए सबसे पहले हमको सेटिंग्स में जाना होगा क्योंकि सारी चीज आपको सेटिंग में देखने को मिलेगी। तो गाइस मेरा नाम है समीर खान और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel TechnicalMindSupport. तो गाइस अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो चलिए गाइस अब हम वीडियो की तरफ आते हैं। तो हमको पहले सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही हम अपने सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो गाइस यहाँ पे आपको काफी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो गाइस यहाँ पे सिंपल सा आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपका जो ऑप्शन है यहाँ पे फ्रेंड्स बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी का, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको काफी सारे ऑप्शन और भी देखने को मिल जाते हैं। ओके, तो गाइस यहाँ पे आपका ऑप्शन जो देखने को मिलेगा वो है फेस और उसके बाद Fingerprint. ठीक है, तो हम Fingerprint के बारे में बात करने आए हैं इस वीडियो में। तो यहाँ से हम Fingerprint पे क्लिक करते हैं। Fingerprint पे क्लिक करने के बाद आपको अपना पैटर्न डाल के कंफर्म करा देना है। तो हम अपना पैटर्न डाल के कंफर्म कर देते हैं इसको। और स्कैन your fingerprint यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शन दिए जा रहे हैं। तो ठीक है, आपको आपका जो फिंगर रहने वाला है वो आपका फिंगर सेंसर पे टच करना है। यहाँ पे आपको ऐसा ऐसा कुछ बोला गया है। तो चलिए गाइस हम सिंपल तरीके से अपना इसके अंदर Fingerprint सेटअप करने के लिए फ़ोन को इसकी जो फिंगर इसका जो फिंगर सेंसर उस पर टच करने वाले हैं। तो गाइस ओके, तो मैं यहाँ पे इसको कर रहा हूँ और ये ऑलमोस्ट काफ़ी फास्ट हो रहा है बट बढ़िया है। इसके बाद यहाँ से आपका Fingerprint गाइज ऐड हो गया है। अगर आप इसके अंदर मल्टीपल Fingerprint ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप क्लिक करेंगे इसका ऐड पे। तो आप अगर इसके फ़ोन के अंदर मल्टीपल Fingerprint ऐड करना चाहें तो आपको यहाँ पे ऐड पे क्लिक कर लेना है और एक ही रहने देना आप, तो यहाँ पे आप इसको डन पे क्लिक कर देना है। ठीक है गाइज, तो यहाँ पे हम इसको डन पे क्लिक कर देते हैं सिंपल तरीके से। डन पे क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे आप देखेंगे तो आप सिंपल तरीके से देख पाओगे Fingerprint वन आपका रजिस्टर्ड हो चुका है। और, और Fingerprint ऐड करनी है तो यहाँ से आप ऐड Fingerprint पे क्लिक करके और Fingerprint ऐड कर सकते हैं। ठीक है, तो गाइज I hope कि आप Fingerprint सेटअप करना सीख चुके होंगे, जिसका काम है Fingerprint अनलॉक। आप यहाँ से इसको इनेबल और डिसेबल भी कर सकते हैं। ठीक है गाइज, तो गाइज I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए गाइज। I hope कि आप समझ चुके होंगे कि आप अपने फोन के अंदर किस प्रकार से Fingerprint सेटअप कर सकते हैं। तो गाइज मिलते हैं आपसे किसी अगली और इंटरेस्टिंग एंड धांसू वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care. और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। Bye bye.